पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी का कोट है, no power on earth can stop an idea whose time has come. देखो, इसका सबसे बड़ा जो एग्जाम्पल है ना, वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। कुछ एक्सपर्ट्स ने बोला कि एआई जो है वो जॉब्स खत्म कर देगा, एआई जो है सोसाइटी को डिस्टेबलाइज कर देगा, लेकिन क्या एआई में रेवोल्यूशन रुक रही है? नहीं, डेली नई नई इनोवेशन सामने आ रही हैं एआई में। क्यों? क्योंकि देखो, ये जो आइडिया है वो आज के समाज के हिसाब से रेलेवेंट है, आज के समाज के हिसाब से ये आइडिया बहुत ज़्यादा पावरफुल है, इसलिए इसे अब इसे कोई नहीं रोक सकता। आप इसका इतिहास से एग्जाम्पल उठाइए। देखो, जब 20वीं शताब्दी की शुरुआत हुई थी ना, तो हमारे देश में नेशनलिज्म बिल्कुल पीक पे आने लगा, लोग जागरूक होने लगे। तो अंग्रेज उस समय देखो 150 से ज़्यादा सालों तक राज कर चुके थे, लेकिन जैसे जैसे समाज में अवेयरनेस आई कि हमें सेल्फ डिटर्मिनेशन चाहिए, हमें लूटा जा रहा है, तो देखो क्या ज़्यादा समय तक अंग्रेज भारत पर उसके बाद रूल कर सके? नहीं कर सके उसके बाद, क्योंकि लोगों को समझ में आ गया था, उनको आइडिया आ गया था कि हमें सेल्फ डिटर्मिनेशन मिलनी चाहिए। और एग्जाम्पल्स आप अपनी साइड से दीजिए। अगर ऐसे पूछा जाता है तो आप क्या लिखोगे, कौन सी डायमेंशन डालोगे, आप कमेंट बॉक्स में बताइए। डेट आज की देखो 3 अप्रैल है। आज 3 इश्यूज डिटेल से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन्स पे अपना कंट्रोल खो रहे हो। फ़ोन एडिक्शन से नहीं है ये, फ़ोन एडिक्शन से संबंधित नहीं है ये आर्टिकल, अलग है। दूसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे लद्दाख के इशू के बारे में। लद्दाख का इशू काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में है, बहुत से आर्टिकल्स आए, लद्दाख जल रहा है, तो आज ये इशू कंप्लीटली हम डिस्कस करेंगे सभी डायमेंशंस इंक्लूड करके कॉम्प्रिहेंसिव ढंग से। सबसे लास्ट में आर्टिकल Solar Surge से संबंधित है, मतलब सोलर एनर्जी से संबंधित है। काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी डिस्कशन, चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के डिस्कशन में फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, कैसे लोग स्मार्टफोन्स पे अपना कंट्रोल खो रहे हैं। आप देखो जीएस पेपर 3 में इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, आज के समय में फ़ोन तो बहुत कॉमन हो गया, आपको पता है, व्हाट्सएप हो, फोटोज़ खींचना हो, गेम चलाना हो, फ़ोन के ऊपर हमारी जो डिपेंडेंसी है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। लेकिन देखो, हम तरह तरह की एप्लीकेशंस फ़ोन में डाउनलोड करते हैं, लेकिन कभी नहीं सोचते कि हम इन एप्लीकेशंस को कितना कंट्रोल दे रहे हैं। इस आर्टिकल में हम समझेंगे कैसे अलग-अलग जो हम एप्लीकेशंस अपने प्ले स्टोर में या फिर एप्लीकेशन वाले स्टोर में डाउनलोड करते हैं ना, उनसे क्या नुकसान हो सकता है। बिल्कुल बेसिक्स की सहायता से समझते हैं। देखो, इंटरनेट ना एक बहुत बड़ा नेटवर्क है जहां बहुत सारे कंप्यूटर्स ना एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। और जब इंटरनेट को डिजाइन किया गया था ना, तो आइडिया ये था कि कोई भी कंप्यूटर इंटरनेट से कनेक्ट हो सकता है और दूसरे कंप्यूटर्स के साथ आसानी से इंफॉर्मेशन शेयर कर सकता है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, बिना किसी सेंट्रल अथॉरिटी या गेट कीपर्स के।
समझे पॉइंट को? इंटरनेट जब शुरुआत में आया था ना, तो ये सोचा गया था कि कोई भी कंप्यूटर किसी दूसरे कंप्यूटर से कनेक्ट हो सकता है इंटरनेट के माध्यम से और इंफॉर्मेशन शेयर कर सकता है, और इंटरनेट के लिए कोई सेंट्रल अथॉरिटी या गेट कीपर नहीं होगा। अब मैं आपको डिफाइन कर देता हूं आसान भाषा में। सेंट्रल अथॉरिटी मतलब ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन जो पूरे नेटवर्क को Control करता है, लेकिन इंटरनेट के लिए ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं होगा जो पूरे इंटरनेट को Control करेगा। और गेट कीपर मतलब जो ये डिसाइड करता है कौन अंदर आ सकता है कौन नहीं आ सकता है। तो इंटरनेट के लिए कोई गेट कीपर भी नहीं था जो ये डिसाइड करता कि कौन इंटरनेट यूज कर सकता है कौन नहीं कर सकता है। तो बहुत बढ़िया इंटरनेट का ना डिसेंट्रलाइज्ड डिजाइन था। इसी वजह से 1990s में और 2000 के शुरुआती दशक में इंटरनेट की ग्रोथ जो है ना बहुत तेजी से हुई। उसी समय ईमेल, वेबसाइट और चैट जैसी नई नई सर्विसेज स्टार्ट हो गई। इंटरनेट हमारी लाइफ का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा बन गया। मतलब कि किसी भी वेबसाइट को देखना है तो उसको देखने के लिए सिर्फ एक वेब ब्राउजर की जरूरत है, जैसे क्रोम हो गया, फायरफॉक्स हो गया, ये सब। तो यहां तक तो देखो सब कुछ अच्छा चल रहा था। शुरू में वेबसाइट्स कम थी ना, तो एक याहू की वेबसाइट हुआ करती थी, आपको याद होगा, अभी भी है लेकिन अभी उतनी पॉपुलर नहीं है। तो याहू की वेबसाइट ने ना डायरेक्टरी बनाई कि देखो कौन सी वेबसाइट आपको एक्सेस करनी है, न्यूज़ वेबसाइट्स एक्सेस करनी है तो एक लिस्ट आ जाती थी याहू की वेबसाइट पे। एंटरटेनमेंट की वेबसाइट एक्सेस करनी है तो एक लिस्ट आ जाती थी। बट धीरे धीरे वेबसाइट्स तो इतनी ज़्यादा हो गई कि डायरेक्टरी से काम नहीं चला। फिर गूगल डॉट कॉम आया। गूगल डॉट कॉम तो एक ज़बरदस्त इनोवेशन लेके आया कि जो भी आपको सर्च करना है उससे रिलेटेड वेब पेजेस गूगल आपको दिखाने लगा, तो इससे काम बहुत आसान हो गया। लेकिन देखो बाद में ना मोबाइल फोन्स लॉन्च हुए, स्मार्टफोन्स आ गए, टेबलेट्स आ गए, आईफोन आया एप्पल की तरफ से। एप्पल ने अपना अलग से ब्राउजर लॉन्च कर दिया सफारी। शुरुआत में तो ना एप्पल ने यह बोला वेबसाइट वालों को, यानी डेवलपर्स को जो वेबसाइट डेवलप करते हैं, कि आप ना ब्राउजर के लिए एप्लीकेशन बना सकते हो। जैसे क्रोम में आज के समय में एक्सटेंशन आती है ना, कुछ लोग शायद ये रिलेट नहीं कर पाएंगे जिनको टेक की इतनी नॉलेज नहीं होती, लेकिन फिर भी मैं सिंपल भाषा में आपको बता रहा हूं। उस समय देखो मोबाइल की एप्लीकेशंस नहीं आई थी। जैसे हम ब्राउजर ओपन करते हैं क्रोम में या फिर एप्पल पर सफारी में, तो ब्राउजर में एप्लीकेशंस चल सकें ये ट्राई किया गया था शुरुआत में।
जिन्हें बोलते थे वेब एप्लीकेशंस। आज के समय में आप मोबाइल में जो एप्लीकेशंस यूज करते हो ये होता है मोबाइल एप्लीकेशन। फर्क है दोनों में। फर्क क्या है? जो मोबाइल एप्लीकेशन है ना, आज के समय में जो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हो, वो देखो ऑपरेटिंग सिस्टम पे लॉन्च होती है, वो आपके डिवाइस का बहुत ज्यादा Control ले जाती है, आपके डिवाइस से डेटा ले जाती है, आपकी लोकेशन ले जाती है, आपकी फोटोज की एक्सेस ले जाती है, आपके कॉन्टैक्ट्स की एक्सेस ले जाती है मोबाइल एप्लीकेशन। लेकिन जो वेब एप्लीकेशन हुआ करती थी ना उस समय, वो डिवाइस की एक्सेस नहीं लेती थी। यह फर्क था। तो एप्पल ने ना वेबसाइट डेवलपर्स को बोला कि आप वेब एप्लीकेशंस लॉन्च कीजिए। अब थोड़े बहुत तो वेब एप्लीकेशंस लॉन्च हुए, लेकिन ये मॉडल ज्यादा सफल नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि ना डेवलपर्स जो वेबसाइट बिल्ड करते हैं उन्होंने बोला कि यार हमें डिवाइस की एक्सेस चाहिए, हमें यूजर पे ना ज्यादा Control चाहिए। वेबसाइट वाली एप्लीकेशन बनाने से हम ना यूजर पे Control नहीं कर पा रहे हैं, यूजर की सारी इंफॉर्मेशन नहीं शेयर कर पा रहे हैं। तो फिर एप्पल ने ना अपना अलग से एक प्ले स्टोर लॉन्च किया। प्ले स्टोर मतलब जहां पे बाकी डेवलपर्स भी अपनी एप्लीकेशंस को डाल सकते हैं और यूजर उन एप्लीकेशंस को फिर डाउनलोड कर सकते हैं। यह सिस्टम कब आया? 2008 में, जब एप्पल ने अपना ऐप स्टोर लॉन्च किया थर्ड पार्टी डेवलपर्स के लिए। और थर्ड पार्टी डेवलपर्स मतलब जैसे फिजिक्स वाला की एप्लीकेशन है, अनअकैडमी की एप्लीकेशन है, इनके लिए। तो इनको बोला गया कि आप ना अपनी अपनी एप्लीकेशंस बनाइए और हमारे इस ऐप स्टोर में डाल दीजिए। अब देखो ये जो एप्लीकेशंस है ना, जो आप गूगल प्ले स्टोर या फिर एप्पल के ऐप स्टोर से डाउनलोड करते हो, जैसे मैंने आपको बताया ये फोन पर इंस्टॉल होते हैं और फोन की सारी फीचर्स को एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन देखो इन एप्लीकेशंस की एक बड़ी प्रॉब्लम ये है, उनमें ना अनट्रस्टेड सॉफ्टवेयर होता है। अनट्रस्टेड मतलब ऐसा सॉफ्टवेयर जिसके बारे में हमें पूरी जानकारी नहीं है और जो हमारे फोन को नुकसान पहुंचा सकता है। अब कहने को गूगल और एप्पल ये बोलता है कि हमारे यहां पे जो ऐप्स हैं वो सेफ हैं, बट कुछ सेफ नहीं है यार। आपको भी पता है, डेली हम न्यूज़ पढ़ते हैं कि ये जो ऐप्स हैं फाइनेंशियल फ्रॉड करती हैं, बाद में गूगल को बताया गया, उसके बाद उन्होंने एक्शन लिया। कुछ नहीं पता लगता इनको, एप्पल वालों को और गूगल वालों को। बहुत सारी ऐप्स जो हैं वो फ्रॉड कर जाती हैं, बाद में पता लगता है, लेकिन तब तक यूजर्स के साथ तो फ्रॉड हो जाता है ना, समझे। अब एक और बात है, देखो इन ऐप्स को ना आपके डिवाइस की पूरी एक्सेस मिल जाती है। तो ना आपके फ़ोन में मान लीजिए कुछ वल्नरेबिलिटीज़ हैं सिक्योरिटी को लेके, उनका फ़ायदा उठा के बहुत बार इन ऐप्स के थ्रू आपका फ़ोन हैक कर लिया जाता है। अब जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, मान लो कि कोई वेदर की जानकारी देने वाली ऐप है, और उसको आपने इंस्टॉल किया, वो वो आपके फ़ोन की लोकेशन, कॉन्टैक्ट्स, डेटा सब कुछ एक्सेस कर सकेगा बिना आपको बताए। और अगर मान लीजिए जिसकी वो ऐप है उसकी इंटेंशन ही खराब है, मलिशियस इंटेंशंस हैं, तो फिर तो वो देखो आपका डेटा चोरी कर सकता है, बेच सकता है, फ़ोन में वायरस डाल सकता है, कुछ भी कर सकता है। गूगल की देखो सिक्योरिटी टीम ने ना इस प्रॉब्लम को पहचाना 2009 में। उस समय ना नेटिव क्लाइंट नाम का ना एक सैंडबॉक्स डेवलप किया गया था। अब ये भारी भरकम वर्ड आपके लिए आ गए, लेकिन मैं आपको बिल्कुल सिंपल भाषा में बताता हूं। यहां पे देखो, एक बार मैं इसको मिटा देता हूं, एक सेकेंड। हाँ, गूगल को समझ में आ गया 2009 में कि यार एप्लीकेशंस जो यहां पे हैं इतनी सारी, क्या पता खराब एप्लीकेशंस हो, हम कैसे ट्रस्ट करें। तो उन्होंने ना एक सैंडबॉक्स डेवलप किया नेटिव क्लाइंट नाम से। ये सैंडबॉक्स क्या था? सैंडबॉक्स देखो एक प्रकार का ना वर्चुअल इन्वायरमेंट है जिसमें ना ऐप्स सेफली रन हो सकते हैं बिना डिवाइस को नुकसान पहुंचाए। अब मॉडल तो अच्छा था, लेकिन यह सॉल्यूशन भी ज्यादातर ज्यादा दिन तक पॉपुलर नहीं हुआ। और बाद में तो गूगल प्ले स्टोर वालों को लगा कि हम यार ऐप स्टोर से पिछड़ जाएंगे, इसलिए उन्होंने ध्यान देना ही छोड़ दिया। अब play store, Google play store और ऐप स्टोर दोनों बिना ज्यादा सेफगार्ड्स और सेफ्टी के ऐप्स को अलाउ करते हैं, लेकिन रिस्क किसको है? यूजर्स को। कभी आपने नोटिस किया है अलग अलग जो ब्रांड्स हैं वो फोकस इस चीज पे करते हैं कि ना आप एप्लीकेशन डाउनलोड करो। वेबसाइट कई बार हम ओपन करते हैं, जानबूझ के हमें फोर्स किया जाता है कि ऐप डाउनलोड करो। ऐप डाउनलोड करने पे ज्यादा इंसेंटिव भी दिया जाता है, कई बार कूपन मिलेगा ऐप डाउनलोड करोगे। क्यों करते हैं वो लोग ऐसा? वो इसीलिए करते हैं ताकि यूजर्स का पर्सनल डेटा पे कंट्रोल इस्टेब्लिश किया जा सके, जैसे एसएमएस, फोटो, वीडियो, लोकेशन, ये सारी चीजें। फिर वो अपनी मर्जी की एडवर्टाइजमेंट्स हमें दिखाते हैं और मतलब ज़्यादा अच्छे से वो हमें चीज़ें बेच पाते हैं। इसी वजह से वो हमें बोलते हैं ऐप डाउनलोड करो, ऐप डाउनलोड करो। लेकिन देखो प्रॉब्लम इतनी नहीं है, प्रॉब्लम इससे भी बड़ी है। ये जो ऐप स्टोर वाले हैं ना, ये किसी के सगे नहीं है। जब देखो एप्लीकेशन डेवलपर्स की ना इनके ऊपर डिपेंडेंसी क्रिएट हो गई, तो ना इन्होंने ये बोलना स्टार्ट किया कि हमारे यहाँ पे जो भी एप्लीकेशंस डली हुई हैं ना, जैसे अब फिजिक्स वाला की या फिर बायजू की एप्लीकेशंस आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, तो ना जो भी एप्लीकेशंस हमारे यहाँ पे डली हुई हैं उन एप्लीकेशंस को ओपन करके यूजर्स जो भी परचेज करेगा ना, उसका 15 या 30 परसेंट आपको हमें देना होगा। मतलब आप फिजिक्स वाला की एप्लीकेशन डाउनलोड करते हो प्ले स्टोर से, एप्लीकेशन डाउनलोड करके आप कोई भी कोर्स परचेज करते हो, तो जो भी अमाउंट आपने कोर्स परचेज करने में खर्च किया ना, उसका 30 परसेंट या 15 परसेंट गूगल और एप्पल मांगने लगे।
तो ये बिजनेस वाले लोग जो है ना, जिनकी एप्लीकेशंस डली हैं ऐप स्टोर पे, ये गुस्सा हो गए। ये बोले कि भैया हमने तो यूजर्स पे Control पाने के लिए आपके ऐप स्टोर पे एप्लीकेशन डाली थी, अब हम हमारी इनकम थोड़ी ना आपके साथ शेयर करेंगे। कई सारे जो बिजनेसमैन थे, बिजनेस फर्म्स थी, उन्होंने ना एप्पल और गूगल जैसे बड़े ऐप स्टोर्स के खिलाफ लीगल केस फाइल कर दिए कि ऐसे कैसे आप हिस्सा मांग रहे हो। समझ गए? मतलब इन ब्रांड्स ने बोला हमारी एप्लीकेशन आपके ऐप स्टोर पे है, आप इस चीज का गलत फायदा उठा रहे हो। अब एक केस काफी ज्यादा फेमस हुआ, मैं आपको दिखाता हूं। एपिक गेम्स है, एपिक गेम्स, पता नहीं मैं तो गेम खेलता नहीं, इसका कोई एक फेमस गेम होगा शायद फोर्टनाइट। तो ये जो एपिक गेम है ना, इन्होंने एप्पल के खिलाफ केस फाइल कर दिया, दोनों के बीच में झगड़ा हो गया क्योंकि एप्पल इनसे ना तीस परसेंट टैक्स मांग रहा था, क्योंकि एपिक, एपिक गेम की एप्लीकेशन ऐप स्टोर पे थी एप्पल के। अब ना एपिक गेम ये केस जीत गया कोर्ट में जाके, लेकिन इन्होंने पता क्या किया एप्पल वालों ने, उस एपिक गेम की जो एप्लीकेशन है ना वो अपने ऐप स्टोर से हटा दी। मतलब भाई कुछ भी करेंगे, हमारे पास में पावर है, अगर हम केस हार भी गए तो कोई भी बहाना मार के इन्होंने एपिक गेम की एप्लीकेशन ही हटा दी अपने ऐप स्टोर से। अब देखो ये लड़ाई आगे भी जारी है, लेकिन रिजल्ट कुछ भी हो, जीतेगा कौन? अंत में देखो दो प्लेयर जीतेंगे, एक एप्पल दूसरा गूगल, क्योंकि ऐप स्टोर का Control तो देखो इन्हीं के पास में है। शुरुआत में हमने ये डिस्कस किया था ना कि इंटरनेट का डिजाइन ही इस प्रकार से था, कोई गेट कीपर नहीं, कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं। बट ये एप्पल और गूगल अब देखो ये गेट कीपर और सेंट्रल अथॉरिटी बन गए हैं, समझे? ये सबसे बड़ी दिक्कत है। और हम जो है फोन के ऊपर हमारा जो Control है ना वो खो रहे हैं। कुछ इंसेंटिव के लालच में हमारी जो प्राइवेसी है या फिर हमारी जो सेफ्टी है वो कॉम्प्रोमाइज हो रही है। हमें देखो इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। हम एप्लीकेशन तभी डाउनलोड करें जब हमें लगता हो कि इससे हमें फायदा होगा, उनके कहने पर नहीं। ब्रांड बोलते हैं एप्लीकेशन, एप्लीकेशन डाउनलोड करो, एप्लीकेशन डाउनलोड करो, नहीं। हमें यह देखना चाहिए कि वास्तव में यह हमारे लिए जरूरी है। अगर जरूरी है तभी हम डाउनलोड करें, अदरवाइज नहीं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, लद्दाख में सोनम वांगचुक। सोनम वांगचुक ये वो पर्सन हैं जिनसे थ्री इडियट मूवी का आमिर खान का किरदार इंस्पायर्ड है। उन्होंने और लद्दाख के लोगों ने ना अभी हाल ही में भूख हड़ताल की, यानी हंगर स्ट्राइक की। तो इससे संबंधित ये आर्टिकल है, क्या मांगे हैं सब कुछ आप जीएस पेपर सेकंड के इन टॉपिक्स से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो।
देखो अभी जो ये हंगर स्ट्राइक हुई ना, प्रोटेस्ट हुआ, ये काफी हिस्टोरिक प्रोटेस्ट था क्योंकि लद्दाख के हर कोने से लोग शामिल हुए। आमतौर पे ना लद्दाख में कारगिल के जो मुस्लिम्स हैं ना उनके बीच में और बुद्धिस्ट के बीच में डिफरेंस रहते हैं, लेकिन दोनों एक साथ आए, यानी बुद्धिस्ट और मुस्लिम दोनों एक साथ आए जो पहले डिवाइडेड थे। हम पूरा इशू जानते हैं। सबसे पहले ब्रीफ में, बिल्कुल ब्रीफ में आप थोड़ा सा इतिहास देख लीजिए लद्दाख का। लद्दाख की हिस्ट्री ना कॉम्प्लिकेटेड है। पहले देखो नामग्याल डायनेस्टी का रूल हुआ करता था, फिर एटीन्थ नाइनटीन सेंचुरी में सिख एम्पायर और डोगरा फोर्सेस ने अटैक कर दिया। फाइनली 1834 में लद्दाख ने अपनी इंडिपेंडेंस को खो दिया। अब आने वाले ऑलमोस्ट 100 सालों तक डोगरा रूल में रहा लद्दाख, जब तक कि देश आजाद नहीं हो गया। 1947 में जब देखो ब्रिटिशर्स भारत छोड़ के चले गए थे तो पार्टीशन हो गया भारत और पाकिस्तान का। लद्दाख जम्मू एंड कश्मीर का हिस्सा बन गया और जम्मू एंड कश्मीर ने आपको पता है इंडिया के साथ में इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया था। लेकिन देखो उस समय ना लद्दाख बुद्धिस्ट एसोसिएशन ने सेंट्रल गवर्नमेंट के सामने ये डिमांड रखी थी कि भैया लद्दाख को ना आप कश्मीर के साथ मर्ज मत करो, कुछ भी हो जाए कश्मीर के साथ मर्ज मत करो, क्योंकि ना दोनों के कल्चर और रिलीजन में बहुत डिफरेंसेस हैं। बट देखो उस समय जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी उन्होंने ये रिक्वेस्ट नहीं मानी। नेहरू का ये मानना था अगर देखो रिलीजन के नाम पे हम स्टेट डिवाइड करने लगे तो फिर गलत हो जाएगा, देश के अलग-अलग हिस्सों से धर्म के नाम पे स्टेट बनाने की डिमांड आने लगेगी। तो अगले कुछ डेकेड्स में ना, अगले कुछ दशकों में लद्दाख के लोगों को यह लगा कि जम्मू एंड कश्मीर की जो सरकार है वो हमारे साथ ना भेदभाव कर रही है, हमें तो नेग्लेक्ट कर रही है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे 1951 से लेके 1955 के बीच में, 51 से लेके 56 के बीच में जम्मू एंड कश्मीर का टोटल बजट 11.5 करोड़ का था, तो उसमें लद्दाख को जानते हो कितना फंड मिला? सिर्फ जीरो। बाद में कुछ ऐसी रिपोर्ट्स भी आई जिनमें कहा गया पर कैपिटा फंडिंग कश्मीर में काफी ज्यादा है और एज कंपेरिजन टू लद्दाख में पर कैपिटा फंडिंग जो है वो 5 से 6 गुना कम है। पॉइंट क्लियर है। अब देखो ऐसी सिचुएशन में जब लद्दाख के लोगों को लगता था कि हमें नेग्लेक्ट किया जा रहा है, हमारे लिए तो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज है ही नहीं, उन्हें यह भी डर था कि हम तो हमारा यूनिक कल्चर खो देंगे क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर की सरकार का हमारे ऊपर बिल्कुल ध्यान नहीं है। तो ना उस समय लद्दाख में एक मूवमेंट शुरू हुआ जिसमें यूनियन टेरिटरी स्टेटस की डिमांड की गई।
1979 में देखो यूनियन टेरिटरी स्टेटस तो नहीं मिला, लेकिन 1979 में लद्दाख को दो डिस्ट्रिक्ट में डिवाइड कर दिया गया, एक बुद्धिस्ट मेजोरिटी वाला लेह डिस्ट्रिक्ट और दूसरा मुस्लिम मेजोरिटी वाला कारगिल डिस्ट्रिक्ट। दो डिस्ट्रिक्ट में डिवाइड कर दिया गया, लेह डिस्ट्रिक्ट में बुद्धिस्ट लोगों की मेजोरिटी और कारगिल में मुस्लिम लोगों की मेजोरिटी। कुछ लोगों ने इसे जम्मू एंड कश्मीर के पॉलिटिशियंस की शरारत बताया। धर्म के नाम पे इसलिए डिवाइड किया गया है, दो डिस्ट्रिक्ट्स इसलिए बनाए गए हैं ताकि इलेक्शंस आसानी से जीते जा सकें। इसके बाद देखो धीरे धीरे लद्दाख के लोगों की ना कुछ डिमांड्स तो पूरी हुई, जैसे 1989 में पूरे रीजन को शेड्यूल्ड ट्राइब एरिया डिक्लेयर कर दिया गया। 1989 में पूरे लद्दाख रीजन को शेड्यूल्ड ट्राइब एरिया डिक्लेयर कर दिया गया, जिससे देखो रिजर्वेशन मिला। 1995 में Ladakh autonomous hill development council act pass हुआ। अब इस एक्ट की सहायता से ना लेह और कारगिल अपनी अपनी लोकल काउंसिल से इलेक्ट कर सकते थे। बट देखो इन काउंसिल का ना ज्यादा फायदा नहीं हुआ लेह और कारगिल के लोगों को, क्योंकि लोकल काउंसिल से इलेक्ट करके फायदा क्या जब उन काउंसिल्स के पास पावर ही नहीं है। इसलिए देखो लद्दाख के लोगों की जो डिमांड थी ना कि लद्दाख को यूनियन टेरिटरी डिक्लेयर किया जाए, यह डिमांड जारी रही। अब देखो प्रोटेस्ट चलता रहा धीमे धीमे, फाइनली अगस्त 2019 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने आर्टिकल 370 के तहत स्पेशल स्टेटस रिवोक कर दिया, जम्मू एंड कश्मीर को डिवाइड कर दिया, दो यूनियन टेरिटरीज बना दी गई, लेकिन लद्दाख को यूनियन टेरिटरी बनाया बिना लेजिस्लेचर के। जम्मू एंड कश्मीर में लेजिस्लेचर का प्रोविजन किया गया दिल्ली की तरह, लेकिन यहां पर नहीं किया गया, लद्दाख में नहीं किया गया। शुरुआत में लेह और कारगिल की रिएक्शंस बहुत अलग-अलग थे जब स्पेशल स्टेटस रिवोक किया गया। जहां देखो लेह में लोगों ने बहुत खुशी बनाई, वहीं कारगिल में लोग बहुत परेशान थे क्योंकि वो कश्मीर से ज्यादा अपने आप को रिलेट करते हैं, इस वजह से अलग-अलग रिएक्शंस देखने को मिला। लेकिन देखो कुछ समय बाद लद्दाख के लोगों को यह रियलाइज हुआ यूटी स्टेटस तो हमें बेशक मिल गया है, बट देखो आर्टिकल 370 और संविधान का आर्टिकल 35 ए, इन दोनों आर्टिकल्स के तहत ना हमें बहुत सारे प्रोटेक्शंस मिले हुए थे, लेकिन वो प्रोटेक्शंस अब चले गए हैं। अब बाहर के लोग लद्दाख में जमीन खरीद सकते थे और वहां सेटल हो सकते थे। लद्दाख की इकोलॉजी जो बहुत कमजोर है उसको देखते हुए लोगों को डर ये लगने लगा कि डेवलपमेंट ना कंट्रोल से बाहर हो जाएगा, कॉर्पोरेट वाले आ जाएंगे और लोकल कल्चर ये तो पूरी तरह से डाइल्यूट हो जाएगा, मिट जाएगा। ये डर लद्दाख के लोगों को सताने लगा। लद्दाखी लोग देखो ये भी सोच रहे थे कि लेजिस्लेचर के बिना यूटी का फायदा ही क्या, उनके पास में कोई इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव तो है नहीं, अपने रीजन की बात को आगे पहुंचाने के लिए वो खुद डिसीजन नहीं ले पाते।
दिल्ली की सरकार यानी सेंट्रल गवर्नमेंट एक लेफ्टिनेंट गवर्नर अपॉइंट करती है जो कि आउटसाइडर होता है, वो हमारे लिए डिसीजन लेता है। तो मतलब सारे हमारे जो फैसले हैं वो बाहर के पर्सन के द्वारा किए जाते हैं, हमारा कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है। इसी वजह से ना इन सभी रीजन्स को देखते हुए बुद्धिस्ट और मुस्लिम्स, मुस्लिम्स जो कारगिल में डोमिनेट करते हैं, मतलब संख्या ज्यादा कारगिल में है और बुद्धिस्ट की संख्या लेह डिस्ट्रिक्ट में ज्यादा है, दोनों अपने पुराने डिफरेंसेस को भूलकर एक साथ आ गए। मतलब कि देखो, एक तरफ लेह एपेक्स बॉडी और दूसरी तरफ कारगिल की कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस, दोनों एकजुट हो गए अपनी मांगों को लेके। मांगे हैं क्या? मेनली देखो चार मांगे हैं। सबसे पहली मांग ये है, लद्दाख को कॉन्स्टिट्यूशन की सिक्स शेड्यूल में इंक्लूड करो जिससे उसे नॉर्थ ईस्ट के ऑटोनोमस काउंसिल्स की पावर मिले। मतलब जैसे देखो ऑटोनोमस काउंसिल्स के पास पावर नॉर्थ ईस्ट में है ना, जो सिक्स शेड्यूल में आते हैं, वैसे ही लद्दाख को भी सिक्स शेड्यूल में इंक्लूड किया जाए और नॉर्थ ईस्ट में जैसे ऑटोनोमस काउंसिल्स के पास पावर है वैसे ही पावर लद्दाख के पास होनी चाहिए। इसके बाद दूसरी डिमांड यह थी, लद्दाख को स्टेटहुड दो ताकि उसकी अपनी एक इलेक्टेड गवर्नमेंट हो। तीसरा, लद्दाख के लिए ना एक सेपरेट पब्लिक सर्विस कमीशन बनाओ with job reservation for the locals. समझ गए? अभी क्या है, डॉक्टर हो कोई और पब्लिक एम्प्लॉय हो, सारे बाहर से आके काम करते हैं, लद्दाख के लोगों को रोजगार कम मिलता है लद्दाख में। इसके बाद लद्दाख की जो रिप्रेजेंटेशन है ना वो इंक्रीज करो पार्लियामेंट में, जैसे अभी एक सीट है, इंक्रीज करके दो सीट करो। तो मेनली चार डिमांड है, पहली सिक्स शेड्यूल में डाला जाए, दूसरा स्टेटहुड, तीसरा public service, public service commission बनाओ, रिजर्वेशन फॉर जॉब्स, और चौथा लोकसभा में लद्दाख की जो रिप्रेजेंटेशन है वो इंक्रीज करो। तो ये डिमांड्स हैं लद्दाख के लोगों की। <clears throat> अब देखो अपनी डिमांड्स को लिए ना लद्दाख के लोगों ने 2023 और 2024 में प्रोटेस्ट किए, और वो भी एक्सट्रीम विंटर कंडीशंस में। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कमेटीज भी बनाई लद्दाख के लीडर्स के साथ बातचीत करने के लिए, लेकिन देखो जो मुख्य डिमांड्स है ना, जैसे सिक्स शेड्यूल में डालना, स्टेटहुड, उन पे कोई रिजल्ट नहीं निकला। रिजल्ट नहीं निकला तब सोनम वांगचुक ने जनवरी 2023 में 5 दिनों की हंगर स्ट्राइक की। बाद में देखो पिछले महीने यानी मार्च 2024 में उन्होंने लेह में 21 दिनों की भूख हड़ताल की। अब ये काफी ज्यादा चर्चा में आई, आपने भी ऐसी खबरें पढ़ी होंगी, लद्दाख जल रहा है। 21 दिनों की भूख हड़ताल उन्होंने इसलिए की क्योंकि इतिहास में महात्मा गांधी ने सबसे लंबी जो भूख हड़ताल की थी वो 21 दिनों की ही थी। बाद में देखो अपील्स की गई अलग-अलग लोगों के द्वारा, तो उन्होंने अपने इस फास्ट अनटू डेथ को खत्म कर दिया।
देखो, सरकार का पब्लिक स्टैंड ये है कि लद्दाख के कल्चर और लद्दाख के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करते हुए हम यहां पर डेवलपमेंट लाना चाहते हैं। सरकार कहती है लद्दाख को ना सिक्स शेड्यूल में इंक्लूड करना एक बहुत कॉम्प्लेक्स कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है, इतना आसानी से नहीं हो सकता, इसके लिए टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए और बहुत ज़्यादा ये मुश्किल है। लेकिन देखो, बहुत सारे एक्सपर्ट्स को ये लगता है सरकार ये नहीं मान रही है ना कि लद्दाख को सिक्स शेड्यूल में डाला जाए, इसके ना और बहुत सारे रीजंस हैं। रीजंस जैसे कि देखो सिक्योरिटी कंसर्न्स। आपको पता है जून 2020 में गलवान वैली में चाइनीज ट्रूप्स के साथ भारत के ट्रूप्स की क्लैशेस हुई थी। सेंट्रल गवर्नमेंट ने ना लद्दाख में मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि रोड्स, टनल्स और फैसिलिटीज पे बहुत फोकस किया है। सेंट्रल गवर्नमेंट को डर ये हो सकता है अगर देखो लद्दाख को सिक्स शेड्यूल में डाल दिया गया ना तो इन प्रोजेक्ट्स पे नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। दूसरा देखो इकोनॉमिक प्रायोरिटीज। कुछ लोग, कुछ एक्सपर्ट्स ये भी आर्ग्यू करते हैं कि गवर्नमेंट ना लद्दाख में कॉर्पोरेट और इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट्स को फैसिलिटेट करना चाहती है। रिसेंटली सरकार ने इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरियाज में कई हाइड्रो पावर और सोलर पावर प्रोजेक्ट्स अप्रूव किए हैं, जिनमें से कुछ कॉर्पोरेट्स को दिए गए हैं। लद्दाख को ना सिक्स शेड्यूल में पावर देने से इन प्लान्स में बाधा आ सकती है। अब नेक्स्ट है सेटिंग प्रेसिडेंट। देखो गवर्नमेंट लद्दाखी लोगों की डिमांड एक्सेप्ट अगर करेगी तो देश के अलग-अलग हिस्सों से भी ऐसी डिमांड्स आने लगेंगी। जैसे देखो दार्जिलिंग और कालिम्पोंग जैसे रीजन्स में ना अब गोरखाज रहते हैं, वो भी स्टेटहुड की मांग करने लगेंगे, वो भी ऑटोनॉमी की मांग करने लगेंगे। तो ऐसी सिमिलर डिमांड्स देश के अलग-अलग हिस्सों से आएगी, देश टूटेगा, मतलब ऐसा सरकार को डर है। देखो ये जो अभी प्रोटेस्ट चल रहा है ना, फंडामेंटल तौर पर ट्रस्ट और इक्विटेबल डेवलपमेंट का इशू है। लद्दाख को डर यह है कि वो अपनी जमीन, रिसोर्सेज और आइडेंटिटी पर कंट्रोल खो देंगे। उन्होंने देखा है किस प्रकार से उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में ओवर डेवलपमेंट आ गई, इतने वहां पे लैंडस्लाइड्स होते हैं और क्रूर रूप भी देखने को मिलता है हाइपर डेवलपमेंट का। तो उनको डर है कि जो सिचुएशन देखो हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में है, वैसी ही सिचुएशन हमारे यहां पर भी पैदा हो जाएगी। देखो ये इस पूरे इशू का सॉल्यूशन जो है ना वो निकलेगा बातचीत से ही। सबसे बड़ा ट्रस्ट का इशू है। अगर सरकार ट्रस्ट पैदा करे ना लद्दाख के लोगों में कि आप हम पे विश्वास कीजिए, आपके कल्चर को हम नष्ट नहीं होने देंगे, यहाँ की इकोलॉजी को हम नष्ट नहीं होने देंगे, तो देखो कम पर भी मान सकते हैं लद्दाख के लोग। लेकिन मेन बात यह है कि अभी ना लोगों का ना सरकार के ऊपर ट्रस्ट नहीं है। बाकी देखो आप बताइए कमेंट बॉक्स में आपको क्या लगता है इस इशू का कैसे समाधान निकल सकता है, आप कमेंट बॉक्स में बताइए। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो Solar Surge से संबंधित है। आपने सिलेबस में जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो।
फाइनली देखो, इंडिया ने ना एक पॉलिसी लागू की है जो सोलर पैनल्स मैन्युफैक्चरर्स को ना डिस्करेज करेगी कि आप सोलर पैनल्स को इंपोर्ट मत कीजिए। इस पॉलिसी का नाम है approved models and manufacturers of solar photovoltaic modules. ये देखो, नाम थोड़ा लंबा है लेकिन मैं आपको समझाता हूं इस पॉलिसी के अंदर है क्या। इस पॉलिसी के अंदर ना जो सोलर पैनल मैन्युफैक्चरर है ना, जो सोलर सोलर पैनल्स को मैन्युफैक्चर करते हैं, उनको ना अपनी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज ओपन करनी होगी ताकि national institute of solar energy NISE इनकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज को इंस्पेक्ट कर सके। मैं आपको एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए महेश है, महेश सोलर पैनल्स की मैन्युफैक्चरिंग करता है, तो उसे ना अपने फैक्ट्री कंपाउंड को ओपन करना होगा ताकि NISE यानी national institute of solar energy वाले आके यहां पे इंस्पेक्शन कर सकें। और इंस्पेक्शन में अगर NISE के लोगों के द्वारा यह पाया जाता है ना कि महेश अपनी फैक्ट्री में खुद ही सोलर पैनल्स को मैन्युफैक्चर कर रहा है, ना कि बाहर से इंपोर्ट कर रहा है, तो NISE वाले ना महेश को एक सर्टिफिकेशन दे देंगे। अब आप पूछोगे सर इस सर्टिफिकेशन का फायदा क्या होगा? महेश को जब ये सर्टिफिकेशन दे दिया ना NISE वालों ने कि आप यहां पे मैन्युफैक्चर कर रहे हो, इंपोर्ट नहीं कर रहे हो, तो ऐसी कंपनीज को ना सरकार के जो प्रोग्राम्स होते हैं ना सोलर एनर्जी वाले, जैसे रिसेंटली सरकार ने लॉन्च किया था पीएम सोलर रूफटॉप स्कीम, इन स्कीम्स में सरकार सब्सिडी देती है ताकि लोग अपने घरों की छतों पर सोलर पैनल्स लगा सकें। तो इन स्कीम्स में ये कंपनीज जिनको सर्टिफिकेशन मिलेगा वो टेंडर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उनको टेंडर मिलेगा और टेंडर मिलने से फिर उनको लाभ होगा। अगर देखो हम इंडिया के एम्बिशियस सोलर एनर्जी टारगेट्स की बात करें तो इंडिया ने ना टारगेट ये रखा है 2030 आते आते जितनी इंडिया की एनर्जी रिक्वायरमेंट होगी ना उसका लगभग आधा यानी कि 500 gigawatt non fossil fuel resources से प्राप्त किया जाएगा। अब देखो 2030 से पहले ये टारगेट अचीव करना है ना तो कम से कम 280 गीगावाट की सोलर कैपेसिटी होना जरूरी है। यानी 2030 तक हर साल कम से कम 40 गीगावाट सोलर कैपेसिटी हमें ऐड करनी होगी। लेकिन पिछले पांच सालों में इंडिया मुश्किल से एनुअली यानी हर साल 13 गीगावाट सोलर कैपेसिटी ही ऐड कर पाया है। समझ गए? आने वाले हर साल हमें 40 गीगावाट ऐड करनी होगी, बट पिछले कुछ सालों में इंडिया एनुअली सिर्फ 13 गीगावाट ऐड कर पाया है। सरकार कहती है कि कोविड 19 की महामारी आ गई थी, इस वजह से हम ज्यादा ऐड नहीं कर पाए।
इसका मतलब देखो ये है, इंडिया के पास ना सोलर एनर्जी के लिए अभी टारगेट्स तो बहुत बड़े हैं, लेकिन इंडिया का जो डोमेस्टिक सोलर इंडस्ट्री है ना वो उतनी सोलर पैनल्स, कंपोनेंट्स या फिर सेल्स को प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा है जितनी डिमांड है। मतलब इंडिया में जितने सोलर पैनल्स की आवश्यकता है उतने इंडिया में नहीं बन रहे। तो फिर इंडिया क्या करता है? इंडिया ना दूसरे देशों से, फॉर एग्जांपल चाइना से सोलर पैनल्स और कंपोनेंट्स को इंपोर्ट करता है। चाइना देखो दुनिया भर में सोलर पैनल्स की सप्लाई का लगभग 80% Control करता है। पूरे वर्ल्ड में जितने भी सोलर पैनल्स जाते हैं ना, उसकी सप्लाई का 80% चाइना Control करता है। मतलब अगर किसी को सोलर पैनल चाहिए तो 80% चांस है कि वो चाइना से आएंगे। अब देखो आप नेक्स्ट पॉइंट ध्यान से सुनिएगा। जैसे महेश की फैक्ट्री है सोलर पैनल्स को मैन्युफैक्चर करने की। अब देखो Mahesh domestically solar panels manufacture करता भी है तो भी देखो चाइनीज सोलर पैनल्स ना सस्ते होते हैं। महेश की फैक्ट्री में जो सोलर पैनल्स बनेंगे ना वो नहीं बिकेंगे, चाइना वाले ज्यादा सस्ते होंगे। लेकिन महेश चाइनीज सोलर पैनल्स को इंपोर्ट करेगा तो फिर महेश को सर्टिफिकेशन नहीं मिलेगा, फिर महेश को टेंडर नहीं मिलेगा सरकारी स्कीम्स में। ये तो महेश के लिए धर्म संकट पैदा हो गया। सरकार देखो अपनी जगह सही है, सरकार की मंशा सही है, मतलब इंटेंशन सही है कि चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। कल को चाइना के साथ में और ज़्यादा टेंशन क्रिएट हो गई तो चाइना तो हमें सोलर पैनल्स देना बंद कर देगा और हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी सिक्योरिटी है वो खतरे में आ जाएगी। लेकिन देखो सरकार को फिर ना रिसर्च पे भी ध्यान देना चाहिए, पूरा तह में जाना चाहिए कि चाइना क्यों सस्ते सोलर पैनल्स बना पा रहा है, हम क्यों नहीं बना पा रहे हैं। इन चीज़ों पे सरकार को ध्यान देना चाहिए बजाय सीधा रूल्स इन्फोर्स करने के। समझ गए? मतलब इंटेंशन सरकार की देखो बेशक सही है कि हम चाइना से इंपोर्ट ना करें, लोकल जो मैन्युफैक्चरर हैं वही यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा मैन्युफैक्चर करें, बट हमें ना मार्केट पे भी ध्यान देना होगा, सरकार को मार्केट पे भी ध्यान देना होगा कि सस्ते सोलर मैनी सोलर पैनल्स हमारे मैन्युफैक्चरर प्रोड्यूस करें, महंगे ना करें। और ऐसा भी ना हो कि चाइनीज सोलर पैनल्स की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है बट हमारे यहाँ पे जो सोलर पैनल्स प्रोड्यूस करेंगे मैन्युफैक्चरर उनकी क्वालिटी खराब हो। सरकार ये तो इंश्योर कर लेगी कि चाइनीज जो सोलर पैनल्स हैं वो हमारे यहाँ पे कम से कम आए, उस पर तो सरकार अब देखो इंपोर्ट ड्यूटी इंक्रीज कर देगी, इंपोर्ट ड्यूटी इंक्रीज कर देगी तो चाइनीज सोलर पैनल्स हमारे देश में कम आएंगे और साथ के साथ हमारे यहाँ पे जो कंपनीज हैं वो सोलर पैनल्स को मैन्युफैक्चर करना स्टार्ट कर देंगी, धीरे धीरे बढ़ा देंगी। बट क्वालिटी के पैमाने पे लोकल जो सोलर पैनल्स हैं वो खरा उतरें, इस पर भी हमें ध्यान देना होगा। अब देखो कुछ फैक्ट्स आपको बताता हूं जो आप आंसर्स में इस्तेमाल कर सकते हो। 2022 में ना इंडिया ने चाइना से 1.3 बिलियन डॉलर्स के सोलर सेल्स और मॉड्यूल्स इंपोर्ट किए थे, जो उसके टोटल सोलर इंपोर्ट का लगभग 80% था।
ये आप यूज कर सकते हो फैक्ट जो है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आप यूज कर सकते हो, फरवरी 2023 तक हमारी जो सोलर कैपेसिटी थी ना वो देखो सिर्फ 54 गीगावाट के आसपास थी। कंक्लूजन की अगर बात करें तो सरकार की ये पॉलिसी जो है ना वो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करने और इंपोर्टेड सोलर पैनल्स पर इंडिया की जो अभी डिपेंडेंसी है उसे कम करने के लिए एक कदम है। हालांकि देखो इस पॉलिसी से शॉर्ट टर्म में चैलेंजेस आ सकते हैं, बट देखो इंडिया में सोलर इंडस्ट्री की लॉन्ग टर्म ग्रोथ को सुनिश्चित करने के लिए ये कदम उठाना जरूरी है। बट हाँ, ये जरूर सरकार को इंश्योर करना होगा कि जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर हैं वो स्ट्रिंजेंट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स का पालन करें और सिर्फ नेशनलिज्म के नाम पर कॉस्ट और क्वालिटी से समझौता ना करें। लास्ट में क्वेश्चंस देखिए, दो क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं मेंस के। पहला क्वेश्चन तो देखो लद्दाख को सिक्स शेड्यूल में डालने से संबंधित है और दूसरा क्वेश्चन सोलर एनर्जी से संबंधित सरकार की पॉलिसीज और इनिशिएटिव्स के बारे में है, इनको आपको एनालाइज करना है। दोनों PW onlyias dot com पे जाके आप अटेम्प्ट कर सकते हो। तो आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.